Assalam o Alaikum, बंदा नाचीज़ को faisal shabbir कहते हैं। क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक हैं। तो गुज़िश्ता रात YouTube ने अपने सिस्टम के अंदर एक बहुत बड़े चेंज का फ़ैसला किया है, जिसका इम्प्लीमेंट होगा November के महीने में पूरे YouTube सिस्टम पर, दुनिया के हर YouTube चैनल पर। ये चेंज किया जा रहा है आपकी वीडियोस पर आने वाली डिफरेंट टाइप की एड्स और उनके कंट्रोल पर। YouTube आपसे एक बहुत बड़ा कंट्रोल वापस लेने जा रहा है। तो चलें पहले बात करते हैं लॉन्ग वीडियोस के बारे में। आप जब भी अपने चैनल पर वीडियोस अपलोड करते हैं तो वीडियोस अपलोड करने के दौरान जब आप मोनेटाइजेशन में आते हैं तो वहां पर आपको डिफरेंट टाइप के एड्स कंट्रोल दिए जाते हैं कि आपने किस टाइप की एड को ऑन करना है, किस टाइप की एड को ऑफ करना है। वहां पर आपको pre roll, mid roll, skippable, non skippable ads formats मिलते हैं। आप मोनेटाइजेशन को ऑन करते हैं, अपनी मर्जी का फॉर्मेट चूज करते हैं और वीडियो को पब्लिश कर देते हैं। अब से ये पूरा कंट्रोल आपसे छीना जा रहा है। आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बाकी रहेगी, मोनेटाइजेशन ऑन, मोनेटाइजेशन ऑफ। किसी तरह की एड फॉर्मेट आप चूज नहीं कर सकेंगे। ये तमाम काम करेगा YouTube का एक नया एआई सिस्टम November के महीने से। आप जस्ट अपनी वीडियोस पर मोनेटाइजेशन को ऑन कर देंगे, उसके बाद YouTube का नया एआई सिस्टम आपके व्यूअर को आपकी वीडियोस पर डिफरेंट टाइप की एड्स फॉर्मेट दिखाएगा। तो उसके बाद आपका व्यूअर जिस टाइप की एड पे ज़्यादा देर टिकेगा उस एड को देखना पसंद करेगा, उसके बाद आपकी वीडियोस को देखेगा, उस तरह की एड्स आपकी वीडियोस पर परमानेंट कर दी जाएंगी, डिफरेंट टाइप के व्यूवर्स पर डिफरेंट टाइप के एड फॉर्मेट्स। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात और बताता चलूँ, आपसे YouTube ने ये कंट्रोल तो छीन लिया है, एक कंट्रोल है जो आपके पास अभी भी बाकी रहेगा, वो मैं आपको थोड़ा आगे चल के बताता हूँ। तो अब बात करते हैं कि YouTube आपसे ये कंट्रोल वापस क्यों ले रहा है, इसकी क्या वजह है। इसकी रीज़न ये है कि हर बंदा अपने जहन के मुताबिक अपनी मर्जी के एड फॉर्मेट चूज करता था। अब जो एड आपने अपनी मर्जी के मुताबिक लगाई है वो हर बंदे को पसंद नहीं आती और कुछ लोग आपकी वीडियो पे आते ही वापस चले जाते हैं, जिससे आपका वॉच टाइम भी कम होता है, आपका रेवेन्यू भी कम बनता है। तो YouTube का ये नया ऑटो एड सिस्टम आपके हर व्यूअर को उस तरह की एड्स दिखाएगा जिस तरह की एड्स वो देखना पसंद करते हैं और एड देखने के बाद आपकी वीडियोस पे टिके रहते हैं। क्योंकि YouTube पिछले काफ़ी दिनों से इस चीज़ पर एक्सपेरिमेंट कर रहा था, अब आके उन्होंने ये फैसला किया है कि इस चीज़ को ऑटो कर दिया जाए कि हर यूट्यूबर की वीडियोस पर सिर्फ उस तरह की एड्स आएं जिन्हें देखते हुए व्यूअर कंफर्ट हो और यूट्यूबर को ad revenue और वॉच टाइम दोनों मिलें। ये तो हुई लॉन्ग वीडियोस की बात। अब चलते हैं लाइव स्ट्रीम सिस्टम पर। आप में से जो लोग भी लाइव आते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशी की खबर है कि YouTube आपको लाइव स्ट्रीम के अंदर एक ज़बरदस्त एड सिस्टम देने जा रहा है। आप लोग अपनी लाइव स्ट्रीम के दौरान 6 मिनट, 12 मिनट, 18 मिनट, 24 मिनट और 30 मिनट के वक्फे से एड्स अप्लाई कर सकेंगे। और सिर्फ इतना ही नहीं, आप अपनी लाइव स्ट्रीम के दौरान जब चाहें, जिस पॉइंट पे चाहें ऐड अप्लाई कर सकते हैं। व्यूवर के पास लाइव स्ट्रीम में ऐड शो होने से पहले 60 सेकंड का काउंटडाउन शो होगा और उसके बाद उसके सामने ऐड शो हो जाएगी। और इस ऐड के दौरान आप अपनी लाइव स्ट्रीम में उठकर पानी पी सकते हैं, कोई भी टेक्निकल ख़राबी है उसे ठीक कर सकते हैं, कुछ भी करना चाहें उस टाइम लिमिट में आप कर सकेंगे। और मेरे ख्याल से लाइव स्ट्रीमर्स के लिए ये चीज़ कमाल की रहेगी। तो ये थी एक बड़ी न्यूज़ और यूट्यूब के सिस्टम में एक बड़ा चेंज जो नवंबर के महीने से तमाम यूट्यूब वीडियोस पर, तमाम यूट्यूबर्स के चैनल पर अप्लाई होने वाला है। अब अगर यूट्यूब के इस चेंज पर मैं अपनी राय का इजहार करूं तो ये एक बहुत ज़बरदस्त चेंज होने वाला है, क्योंकि एआई सिस्टम ऑब्जर्व करेगा आपके व्यूअर के बिहेवियर को और उसे उसकी पसंद की एड्स दिखाएगा और वो आपकी वीडियो पर टिकेगा, जिससे आपका वॉच टाइम, आपका रेवेन्यू इंक्रीज होगा, जो आपको आपकी मैनुअली एड चूज करने में नहीं मिल रहा था। तो कुछ देर पहले मैंने आपको बताया था कि आपके पास एक कंट्रोल अभी भी बाकी रहेगा और ये कंट्रोल है कि आपकी वीडियोस पर किस तरह की एड्स आएँ, कोई भी वल्गर ऐड, बेहुदा ऐड, गैर शरई ऐड आपकी वीडियो पे ना आए। इस चीज़ को आप अभी भी कंट्रोल कर सकते हैं। वो कैसे, इसके लिए आपको मेरी ये वीडियो देखनी पड़ेगी। इसमें इंशाल्लाह आपको आपके तमाम सवालों के जवाब मिल जाएंगे। और रोज़े महशर आपसे नमाज का सवाल भी किया जाएगा, अपनी नमाजों की खूब पाबंदी करें। बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें। ज़िंदगी रही तो फिर से मुलाकात होगी। Assalam o Alaikum.